Good morning friends, target high में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों लेबोरेटरी टेक्नीशियन के लिए एक और भर्ती विज्ञापन आ चुका है। भर्ती विज्ञापन दोस्तों एनएचएम के थ्रू पब्लिश किया गया है, जिसमें आपको संविदा बेसिस पे पोस्टिंग मिलने वाला है। और lab technician के लिए दोस्तों ये भर्ती विज्ञापन है। इसमें आपसे क्या क्वालिफिकेशन मांगा जा रहा है, नंबर ऑफ पोस्ट कितने रहेंगे, साथ में सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, कैसे आपको अप्लाई करना है, लास्ट डेट क्या रहेगा, एज लिमिट आपको क्या दिया जाएगा, सारी जानकारी दोस्तों आगे हम वीडियो में बात करने वाले हैं। आप वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों यदि आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। साथ में दोस्तों ये नोटिफिकेशन के पीडीएफ के लिए आप हमारे Telegram channel को ज्वाइन कर लें। आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप इजी तरीके से ज्वाइन होकर नोटिफिकेशन का पीडीएफ डाउनलोड कर पाएंगे। दोस्तों हमारे द्वारा जितने भी वैकेंसी की जानकारी दी जाती है सारे नोटिफिकेशन के पीडीएफ आपको Telegram channel पे मिलेगा, तो ज्वाइन ज़रूर करें। तो बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की और भर्ती विज्ञापन दोस्तों नेशनल हेल्थ मिशन के तहत पब्लिश किया गया है, डिस्ट्रिक्ट हेल्थ एंड वेलफेयर समिति के द्वारा जिला स्वास्थ्य भवन मिदानपुर वेस्ट बंगाल से दोस्तों ये भर्ती विज्ञापन पब्लिश किया गया है, तो केवल वहीं के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। चौदह अगस्त को ये नोटिफिकेशन इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे पब्लिश किया गया है। ये इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट नंबर है और आपको संविदा बेसिस पे इसमें पोस्टिंग मिलने वाला है। बात कर लेते हैं पोस्ट कितने हैं और आपसे इसमें क्वालिफिकेशन क्या मांगा जा रहा है। तो नेम ऑफ the post में देख सकते हैं लेबोरेटरी टेक्नीशियन के लिए ये पोस्ट है। ब्लड बैंक में आपको पोस्टिंग दिया जाएगा। नंबर ऑफ पोस्ट दोस्तों टोटल चार पोस्ट है, जनरल के लिए दो, एससी के लिए एक और एसटी के लिए एक। और एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो ट्वेल्थ पास होना चाहिए आपके पास साइंस स्ट्रीम के साथ। साथ में आपके पास दोस्तों diploma in medical laboratory technology DMLT आपका कंप्लीट होना चाहिए, या फिर आपके पास diploma in laboratory technique DLT complete है तो भी आप इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। और जो कैंडिडेट दोस्तों डिग्री कंप्लीट किए हैं, degree in medical laboratory technology BMLT जिनका कंप्लीट होगा वो भी आवेदन कर पाएंगे। साथ में पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा वाले कैंडिडेट भी आवेदन कर पाएंगे, जिनका पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री या डिप्लोमा होगा वो भी इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। और दोस्तों आपको कंप्यूटर वर्किंग नॉलेज होना ज़रूरी है। नेक्स्ट इसमें बात करें आपको एज लिमिट क्या दिया जा रहा, तो एज लिमिट के लिए मिनिमम जो आपका वो है एज वो उन्नीस साल होना चाहिए, मैक्सिमम फोर्टी ईयर्स आपको एज लिमिट दिया जा रहा। साथ में दोस्तों सैलरी आपको इसमें बाईस हज़ार रुपये फिक्स दिया जाएगा पर मंथ बेसिस पे। और सिलेक्शन प्रोसेस की बात कर लेते हैं तो सिलेक्शन दोस्तों आपका रिटन टेस्ट के माध्यम से होगा, सेवेंटी मार्क रिटन टेस्ट का होगा। साथ में एकेडमिक नंबर टेन नंबर का रहेगा जो कि आपके क्वालिफिकेशन के बेस पे रहेगा। और पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस का दोस्तों आपको दस नंबर मिलेगा। साथ में आपका यहाँ पे इंटरव्यू भी कंडक्ट कराया जाएगा। टोटल हंड्रेड मार्क का ये आपका एग्ज़ाम रहेगा जिसमें इंटरव्यू भी शामिल रहेगा, एक्सपीरियंस और एकेडमिक नंबर भी टेन नंबर का रहेगा। तो ये आपको बता दिया गया, इसी के बेस पे आपका इसमें सिलेक्शन होगा। और कैसे आपको अप्लाई करना है वो देख लेते हैं। तो अप्लाई करने के लिए फर्स्ट में आपको बताया गया है, आपको दोस्तों Only online application will be accept, तो आपको ऑनलाइन ही इसमें आवेदन करना होगा इसके ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से। तो दोस्तों देख सकते हैं ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट है। इस वेबसाइट के माध्यम से आपको आवेदन करना होगा, वहीं से आपको एप्लीकेशन फॉर्मेट मिल जाएगा। इस वेबसाइट के माध्यम से आपको बताया गया है hard copy print copy of online registration form में भी download from the link. ये आपको वेबसाइट बता दिया गया है। इस वेबसाइट के माध्यम से आप रजिस्ट्रेशन और एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर पाएंगे। आपको ऑनलाइन के माध्यम से ही आवेदन करना होगा। और लास्ट डेट की बात करें दोस्तों तो लास्ट डेट आपका थर्टी फर्स्ट अगस्त रहेगा। सत्रह अगस्त से इसमें आवेदन होना स्टार्ट हो चुका है और थर्टी फर्स्ट अगस्त इसका लास्ट डेट रहेगा। तो जो भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं, वेस्ट बंगाल से हैं, वो इसमें आवेदन कर सकते हैं। भर्ती विज्ञापन एनएचएम के थ्रू पब्लिश किया गया है, तो आपको संविदा बेसिस पे इसमें पोस्टिंग दिया जाएगा। और एनएचएम के थ्रू है दोस्तों, तो इसमें भारत के सभी स्टेट के कैंडिडेट एलिजिबल नहीं है, केवल वेस्ट बंगाल के कैंडिडेट ही आवेदन कर पाएंगे। साथ में जब आप आवेदन करेंगे तो आपको एप्लीकेशन फ़ीस भी पे करना होगा। हंड्रेड रुपये आपको एप्लीकेशन फ़ीस पे करना है जनरल कैंडिडेट के लिए, और जो कैंडिडेट अदर कैटेगरी के हैं उनको फिफ्टी रुपये इसमें फ़ीस पे करना होगा। ये आपको बता दिया गया है। जब आप आवेदन करेंगे तो वहाँ पे शो भी हो जाएगा कितना आपको एप्लीकेशन फ़ीस पे करना है आपके कैटेगरी के हिसाब से। तो ये नोटिफिकेशन का पीडीएफ दोस्तों आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट वेस्ट बंगाल के या फिर आप हमारे Telegram channel से भी इसी तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साथ में दोस्तों यदि यूट्यूब चैनल को भी आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। हम हर दिन ऐसी जानकारी शेयर करते रहते हैं। Thank you so much.